ओम शांति। बड़ों को प्रणाम और छोटों को ढेर सारा प्यार। Welcome back to Lado Bai Vlogs. आज इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे क्रोध के बारे में, जो कि आदमी का सबसे बड़ा शत्रु होता है। हम क्रोध करने के नुकसान क्या-क्या होते हैं, उसके उपाय और क्रोध शांत करने का कुछ टोटके आज आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। आगे जानते हैं क्रोध किन कारणों से आता है और क्रोध करने पर क्या हानि होती है। क्रोध मस्तिष्क के दीप को बुझा देता है, जिससे मनुष्य की सोचने विचारने की शक्ति खत्म हो जाती है। क्रोध संबंधों को बिगाड़ता है, दुखों, समस्याओं व तनावों को निमंत्रण देता है। यह वह नकारात्मक सोच है जो मूर्खता से शुरू होता है और पश्चाताप पर ख़त्म होता है। कभी-कभी क्रोध के भयानक परिणाम भी सामने आते हैं। क्रोध करने पर ही रावण मरा और दुर्योधन का भी नाश हुआ। क्रोध मानव का अपना ही खून जलाता है। गुस्सैल व्यक्ति अकेला पड़ जाता है, ज़्यादा खींचता है, कुढ़ता है, तनाव मोल लेकर के विभिन्न व्याधियों का शिकार होकर अपना ही स्वास्थ्य चौपट कर लेता है। क्रोध के समय वाणी की मिठास खत्म हो जाती है, चेहरा विकृत व आंखें लाल हो जाती है। चेहरे की मांसपेशियों में तनाव आ जाने के कारण चेहरा भयानक लगने लगता है। क्रोध आदमी के दिन की चैन व रात की नींद हराम कर देता है। क्रोधित व्यक्ति खुद भी अशांत रहता है एवं अपने घर परिज, परिज, परिवारजनों को भी अशांत बना देता है। क्रोध को शांत करने के कुछ उपाय हैं। ऐसा कुछ इच्छा ही ना जगाए जिसकी पूर्ति ना होने पर क्रोध आने की संभावना हो। भगवान में दृढ़ विश्वास रखें, जो होता है भगवान की इच्छा से ही होता है, वह सर्वदा मंगलमयी है। मन में यह विश्वास रखना कि जो भी हो रहा है मेरे लिए अच्छा हो रहा है, तो क्रोध कभी नहीं आएगा। क्रोध आने पर हाथ, पैर, मुंह, आंख धोकर थोड़ा ठंडा जल अपने ऊपर छिड़के और थोड़ा सा पानी पिए। फिर मौन धारण कर मन ही मन भगवान का राम नाम का जाप करें।
क्रोध आने पर किसी भी दूसरे काम में मन लगाने की चेष्टा करनी चाहिए, जिससे कि पहले की बात से ध्यान हट जाए। क्रोध आने पर भी मन ही मन दबाना एवं दूसरे पर प्रकट न होने देने की चेष्टा करना और प्रकट हो जाने पर पश्चाताप करना। प्रातःकाल उठते ही मन में निश्चय करना कि मैं आज किसी भी परिस्थिति में किसी पर भी क्रोध नहीं करूँगा तथा रोज की घटना को लिखकर स्वयं मनन करना कि क्रोध क्यों आया था। अधिकतर क्रोध बेकार की बातों पर ही आ जाता है। स्वयं मनन करने पर आप भी जान जाएंगे कि आपको किस बात पर क्रोध आता है। जिस पर क्रोध आ जाए उसके सामने बड़ी नम्रता से सच्चे मन से क्षमा मांगना। क्रोध हमारे बस में नहीं होता। क्रोध आ जाने पर हमें ही नहीं मालूम होता कि हमें किस बात पर क्रोध आ रहा हो। किसी को ज़्यादा क्रोध आता है तो किसी को कम, लेकिन यह दोनों ही नुकसानदायक है, कम आए या ज़्यादा। तो चलिए, कभी-कभी किसी बच्चे को या बड़े को एक्सेसिव क्रोध आता हो, उनके लिए यह टोटका शेयर कर रहे हैं। यह टोटका क्रोध को शांत करने के लिए है। बहुत ही आसान सा टोटका है, लेकिन इसे नियम से तीन महीने तक करना है। हमें करना है, एक चांदी के गिलास या कटोरे में जल लेना है। जिस व्यक्ति को क्रोध आता है उसे वह पकड़ा देना है। अब वह व्यक्ति रात की चांदनी में खड़ा होकर के दो तीन मिनट यह प्रण करे, भगवान मेरा व्यवहार चांद की तरह शीतल हो जाए। अब वह यह जल पी ले। याद रखें, जल को चांद की रोशनी दिखाते हुए यह प्रण करना है। यह काम तीन महीने तक कंटिन्यूअस करना है। इस तरह तीन महीने तक करने के बाद, लेकिन उसी के बीच ये भी बता दे, तीन महीने के भीतर जो पूर्णिमा आती है उस दिन हमें खीर बनाकर चांद की रोशनी दिखानी है और जिसे क्रोध आता है उसे फिर खिलाना है। यह टोटका बहुत ही लाभदायक है। आपको महीने डेढ़ महीने में ही खुद फर्क दिखने लगेगा। यह टोटका आपको तीन महीने तक लगातार करना है। फिर अगर आपको लगे फिर से आपको स्टार्ट करना है तो एक महीना आपको इसे छोड़ देना है और फिर आप स्टार्ट कर सकते हैं।
इसके साथ हो सके तो जिसे क्रोध आता है उसे चांदी की अंगूठी, चेन या ब्रेसलेट पहना दें। आप छोटा सा चांदी का लॉकेट बना लें जो कि चांद के शेप में हो, या तो चांदी का ताबीज भी बनवा करके उसको पहना सकते हैं। क्रोध कई बार नज़र लगने के कारण भी आता है। ये बहुत, ये हमें समझ में नहीं आता है कि उसे यह क्रोध क्यों आ रहा है, क्योंकि उसे तो वह नज़र लगी है और उसके कारण आ रहा है। हम सोचते हैं हमारा बच्चा या घर में कोई भी पेरेंट हो, अचानक से उनके बिहेवियर में चेंज हो जाता है, वो क्रोध करने लग जाता है। तो समझिए कि उसे नज़र के कारण वह क्रोध कर रहा है। अब हम आपके साथ करेंगे नज़र काटने के तरीके, माने क्रोध, जो नज़र के कारण क्रोध आता है उसे काटने का तरीका। हमें करना है शनिवार के दिन एक पैकेट दूध का लेना है। आप चाहे तो एक ग्लास में भी दूध ले सकते हैं। और फिर जिसे क्रोध आता है उसके सर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार घुमाना है और फिर उस दूध के पैकेट या वो एक ग्लास दूध जो आपने लिया है उसे किसी गरीब को दान कर देना है। यह तीन शनिवार तक करना है। अगर नज़र की वजह से क्रोध आता है तो वह अवश्य ही शांत हो जाएगा। आप लोगों के लिए हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियो शेयर करते हैं। होप आप लोगों को पसंद आता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम शांति।